नमस्कार, मैं हूं दिग्विजय और आप देख रहे हैं Tark Gyan। Tark Gyan पर इस वीडियो में मैं एक डिबेट कंपटीशन के विषय और विषय के पक्ष का जो क्या वक्तव्य होगा उसके बारे में आपसे बात करूंगा। चूँकि आपको पता ही है कोरोना चल रहा है और अभी केसेस बढ़ना शुरू हो गए हैं, तो ऑनलाइन डिबेट कंपटीशन दिल्ली विश्वविद्यालय में हो रहे हैं और बहुत सारी जगहों पर संसदीय वाद विवाद प्रतियोगिता हो रही है जिसमें बढ़ चढ़ कर लोग भाग भी ले रहे हैं और अच्छे कॉम्पिटिशन्स भी देखने को मिल रहे हैं। और इसके साथ साथ Conventional Debates भी हो रही हैं। तो Conventional Debate का एक ऐसा ही विषय आया हुआ है, तो उस विषय के बारे में बात करेंगे और विषय के पक्ष के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। तो वो डिबेट कंपटीशन कहाँ है और कौन आयोजित कर रहा है, ये सारी जानकारी आपको दूं उससे पहले एक छोटा सा अनुरोध कि वीडियो को ज़रूर आप पूरा ज़रूर देखें, क्योंकि पूरा देखेंगे तभी जो मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ आप पूरी तरह समझ पाएंगे। इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अपने अन्य दोस्तों के साथ ज़रूर साझा करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि डिबेट से रिगार्डिंग और बहुत अन्य महत्वपूर्ण मुद्दों पर इस चैनल पर चर्चा होती रहती है, तो उसका नोटिफिकेशन आप ज़रूर प्राप्त कर पाएंगे। शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले आपको ये बता देता हूँ कि ये डिबेट कंपटीशन आयोजित कौन कर रहा है। तो ये debate competition Motilal Nehru college evening द्वारा आयोजित किया जा रहा है। वहाँ की जो ALFAAZ debating society है, और जो कि BILINGUAL DEBATE SOCIETY है, हिंदी और इंग्लिश दोनों तरह के आयोजन वो करती है, मतलब दोनों भाषाओं में डिबेट कंपटीशन का आयोजन वो करती है। तो वो आयोजित कर रही है इस डिबेट कंपटीशन को और उनका जो एनुअल फेस्ट है POLYMICS'21, और ये किस तारीख को आयोजित हो रहा है ये भी आपको बता देता हूँ। 22 मार्च 2021 को ये आयोजित हो रहा है। बाकी जो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको पूरी डिटेल इस डिबेट कंपटीशन के रिगार्डिंग दे दूंगा। और यहाँ केवल Conventional Debate नहीं हो रही है, टर्न कोट डिबेट और मल्टी लेवल डिबेट भी हो रही है। तो फिलहाल इस वीडियो में हम Conventional के बारे में बात करेंगे। बाकी और जो जानकारियाँ आप Tark Gyan के फेसबुक पेज से प्राप्त कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में तो मैं आपको सारी जानकारी दे ही दूंगा। तो शुरू करते हैं इस वीडियो में विषय और विषय का पक्ष जानने का प्रयास हम इस वीडियो में करेंगे। विषय के पक्ष के बारे में बात करें, पक्ष का क्या वक्तव्य होगा, पक्ष के क्या बिंदु होंगे, इसके बारे में बात करें उससे पहले आपको बता देता हूं कि विषय क्या है। और जैसा कि मैंने कहा कि BILINGUAL वो debating society है, तो डिबेट कंपटीशन भी BILINGUAL ही होगा। तो BILINGUAL DEBATE competition है, तो सबसे पहले हिंदी में हम विषय को जान लेते हैं। विषय हिंदी में क्या कहता है? हिंदी में विषय कहता है, सदन का मत है कि कोविड अर्थात कोरोना महामारी के पश्चात दुनिया एक विवैश्वीकरण के दौर की साक्षी बनेगी। ये आपका विषय है। अब अंग्रेजी में विषय को जान लेते हैं। अंग्रेजी में कहता है, this house believe that post pandemic world will be witness an era of de-globalization. तो ये आपका अंग्रेजी में विषय है। I hope कि आप विषय को अच्छे से समझ गए होंगे। कहने का मतलब है विषय आपको समझ में आ गया कि बात क्या करनी है हमें। खैर, तो और मैं आगे आपको पक्ष के जैसे जैसे बिंदु बताते जाऊंगा तो आपको विषय भी समझ आता जाएगा। शुरू करते हैं पक्ष का वक्तव्य।
जैसा कि आप सभी को पता है, हम कोरोना महामारी के दौर से गुजर रहे हैं और पूरी दुनिया गुजर रही है और कोरोना महामारी में इसी में हम ऑनलाइन डिबेट कंपटीशन का एक हम कहें कि नवीन तरीके का आयोजन हो रहा है हर जगह पर। तो इस हम कहें कि अगर ऑनलाइन डिबेट कंपटीशन हम कर रहे हैं तो इसका श्रेय पूरा का पूरा जो है कोरोना को ही जाएगा कि उसकी वजह से हमें ऑनलाइन डिबेट कंपटीशन करना पड़ रहा है। खैर, तो पक्ष का आर्गुमेंट सबसे पहले आप देखिए कि वैश्वीकरण को, जाहिर सी बात है जो पहला वक्ता होगा वहाँ जाएगा तो वैश्वीकरण क्या होता है, इन सारी की डेफिनेशन देंगे, वैश्वीकरण ने क्या किया, क्या लाभ हुआ। तो उसमें हम बता सकते हैं कि वैश्वीकरण की डेफिनेशन क्या है। निश्चित तौर पर आप किसी विद्वान को कोट कर सकते हैं या अपने मन से भी बता सकते हैं, जो जनरल एक सामान्य परिभाषा है। उसके अलावा पक्ष जब ये कर लेंगे उसके बाद आपके आप ये कह सकते हैं कि देखिए वैश्वीकरण का एक मूल चीज़ क्या होता है कि वो अवसर अवसरों में आशातीत वृद्धि कर देता है, बहुत बड़ी वृद्धि करता है, चाहे वो किसी भी प्रकार की जो अवसर हैं उसमें वृद्धि करता है। विचार प्रकट करने का आपके पास जो अवसर है वो बहुत बढ़ जाते हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि राजनीतिक क्षेत्र, आर्थिक से क्षेत्र सब में वृद्धि बहुत तेज़ी से होती है, लेकिन उतनी सच्चाई ये भी है कि ये बहुत तेज़ी से विषमता भी पैदा करती है। तो जो वैश्वीकरण है, क्योंकि ये विषय रखा गया आज के ही संदर्भ में है कि कोविड महामारी के बाद जो विश्व दुनिया जो है वो एक विवैश्वीकरण की तरफ बढ़ेगी। तो ऐसा अगर कहा जा रहा है तो क्यों कहा जा रहा है, उसके कारणों पर अगर हमें विचार करना पड़े तो हम ये देखेंगे कि वैश्वीकरण ने आपको एक ऐसी अंधाधुंध या हम कहें कि एक ऐसी अंधेरी गुफा में ढकेल दिया जहां आप दौड़े जा रहे हैं, दौड़े जा रहे हैं, प्रगति ही करनी है, उत्पादन करना है, उपभोग करना है, बस यही लक्ष्य है। चाइना इसमें बहुत आगे निकल गया और उसने एक तरीके से कहते हैं कि वैश्वीकरण में जो अपने आप को बहुत ज़्यादा मजबूत बना लेगा वही दुनिया पर राज कर पाएगा। तो चाइना ने आर्थिक तौर पर, और यहाँ पर आर्थिक प्रधानता बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है वैश्वीकरण में, तो चाइना बहुत तेज़ी से आगे बढ़ा, उसने आर्थिक रूप से अपने आप को सशक्त किया, तो उसने विश्व को डोमिनेट करने की कोशिश की। तो यहाँ पर हुआ क्या, जब चाइना जैसे देश ही खुद को जब विश्व के लिए एक खतरे के रूप में प्रस्तुत करने लग जाएं तो क्या वैश्वीकरण जिंदा रह पाएगा या वैश्वीकरण आगे बढ़ पाएगा, इसके ऊपर ही चर्चा हो रही है। और जैसा कि पक्ष कहेगा कि निश्चित तौर पर दुनिया इस बात पर विचार कर सकती है कि हमें विवैश्वीकरण की तरफ जाना चाहिए। अब कुछ लोग वहां जाकर ये बता सकते हैं कि विवैश्वीकरण क्या होगा। विवैश्वीकरण कि जिस तरीके से, जिस तेजी से निर्भरता बढ़ गई है, है ना, पूरी दुनिया ग्लोबलाइज्ड हो गई है, एक छोटे से गांव में तब्दील हो गई है, जो निर्भरता बढ़ गई है उस निर्भरता को कम करने की तरफ विश्व बढ़ सकता है। जैसा हम देख सकते हैं कि जब डोनाल्ड ट्रंप राष्ट्रपति थे तो चाइना और अमेरिका में जो लड़ाइयाँ चल रही थी आर्थिक मोर्चे पर, तो लोगों ने कहा कि ये डीकोलोनाइजे सॉरी विवैश्वीकरण या हम कहें कि de-globalization का एरा शुरू हो जाएगा। लेकिन तो वहाँ से ही ये चीज़ें शुरू हो रही हैं और लगता है कि जब ये कोरोना महामारी हुई, क्योंकि दुनिया अगर पूरी तरीके से जो इंटरलिंक हो गई है वैश्वीकरण के कारण, अगर वो नहीं होती तो शायद सारे देश उसी मात्रा में प्रभावित नहीं होते। तो कोरोना महामारी से आज सारे देश प्रभावित हैं क्योंकि वैश्वीकरण के कारण आप एक दूसरे से आपस में जुड़े हुए हैं। आगे देखिए कि आधुनिक जीवन शैली अपनाने की वजह से क्या हो रहा है। आधुनिक जीवन शैली जिसको हम कथित तौर पर आधुनिक कह सकते हैं, क्योंकि आधुनिक का कहने का मतलब यह है कि आपका जीवन सुखद हो, संकटों से मुक्त हो। लेकिन हम देखेंगे कि जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे हैं, हमारे पास संकटों का एक नया सा नए नए दौर आते जा रहे हैं। तो हम क्या इसे आधुनिकता कहेंगे? निश्चित तौर पर हम कह नहीं सकते। तो वैश्वीकरण जो है वो आधुनिकता के लिए भी खतरा बन रहा है, क्योंकि वो आपके जीवन शैली और आपकी जो सुखद जीवन है उसके ऊपर भी एक खतरा मंडरा रहा है। और ये सारा चीज़ वैश्वीकरण के कारण ही हो रहा है ना, क्योंकि आप देखिए कि कहीं भी घटना होगी आप तुरंत प्रभावित हो जाते हैं। तो दुनिया के राष्ट्र जो हैं इस बात पर विचार कर रहे हैं, और दुनिया के राष्ट्र जो, जैसे कि अमेरिका का उदाहरण दिया गया कि वो जो है अपने यहाँ के फैक्ट्रियों को, यहाँ अपने यहाँ के लोगों को नौकरी देने की बात करते हैं, संरक्षणवाद की नीति अपनाते हैं। तो इस पर विचार दुनिया कर रही है, ऐसा नहीं है। आप देखेंगे कि यूरोप में बहुत सारे देश हैं जो प्रतिबंध लगाने की बात करते हैं, बाहरियों को नहीं आने देना चाहते हैं, जबकि globalization क्या कहता है कि आप फ्री मूवमेंट करें और कुछ लोग की बाहर की कंपनी यहाँ आकर नहीं रह निवेश कर सकती यूरोप के। और कमाल की बात देखिए कि वैश्वीकरण की समाप्ति या वैश्वीकरण को खत्म करने की बात वही कर रहे हैं जो वैश्वीकरण जहाँ से पैदा हुआ है, चाहे वो यूरोप हो, अमेरिका हो। यही लोग आज सबसे ज़्यादा पक्ष में खड़े हैं कि वैश्वीकरण से हमको बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। अमेरिका में तो बहुत सारी बातें कही जा चुकी हैं कि बाहर से लोग आते हैं, यहाँ की नौकरियाँ खा जाते हैं, यहाँ के लोगों को नौकरियाँ नहीं मिली, यहाँ की फैक्ट्रियों को जो है काम करने का अवसर नहीं, क्योंकि बाहर से फैक्ट्रियाँ सस्ते में दाम बना के, चाइना से इसीलिए तो वॉर हुआ। तो कुल मिला जुला कर ये सामान्य सा विचार है, इसमें कोई मैं बहुत मजबूत तर्क नहीं मानता हूँ कि अभी है, लेकिन सामने से जब आप इस सारी चीज़ों को सुन लेंगे तो निश्चित तौर पर आप एक बहुत बेहतरीन तर्क जो है आप निर्माण करने में सक्षम हो जाएंगे। और तब मैं उम्मीद करता हूं कि आपके पास बहुत ज़्यादा तर्क होंगे, क्योंकि देखिए डिबेट को एक शुरू करने का एक आ, हम कहते हैं कि शुरू हो जाए एक बार डिबेट, बात शुरू हो जाए तो फिर वो दूर तक जाती है। तो पहले प्रथम वक्ता के तौर पर मैंने आपको कुछ बातें बता दी हैं, आप इन बातों को सुनें और अपने अन्य दोस्तों को ज़रूर साझा करें, क्योंकि अब जब पक्ष में कुछ एक आधार आपको मिल जाता है, चाहे वो बहुत मजबूत आधार ना हो, लेकिन एक आधार जब आपको प्रदान कर दिया जाता है तो आप निश्चित तौर पर उससे मजबूत आर्गुमेंट बना सकते हैं। तो मिलेंगे अगली वीडियो में जब हम विषय के विपक्ष में बात करेंगे और विषय के विपक्ष में विपक्ष का वक्तव्य क्या हो सकता है, उसके में क्या विचार हो सकते हैं, मूल विचार या एक आधार क्या हो सकता है, इसके बारे में बात करेंगे। तो तब तक के लिए आप जो है Tark Gyan को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, अपने अन्य दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर साझा करें। कोई प्रश्न है कमेंट बॉक्स में लिखें, निश्चित तौर पर उस पर प्रतिक्रिया दी जाएगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद, मिलेंगे अगली वीडियो में बहुत ही जल्द। धन्यवाद।